जो जो विडियो बना रहे हैं यह है कलांचु पे और इसकी तकरीबन 125 अक्साम हैं लेकिन हमारे पास कामनली जो भी नरस्रियों वाले लेते हैं चंद एक लेकर आते हैं वह सूटेबल हो हमारी अन्वाइरमेंट के साब से होती है और कमनली जो है एक तो देसी होती है हमारे पास यह शायद आप देख रहे होंगे रैड कलर में यह कमन बहुत से लोगों के पास होती है और एक यह अधिरिट टाइब होती है यह देखें औरेंज कलर यह मैं दुबई से दिसंबर में गया था तो वहां से लेकर आया हूं यह और एक यह परपल कह सकते हैं आप कटिंग लगी है पौदा इसका जब लेक यह था तो उसमें फंगस लगी थी जल्दी संबालते संबालते दी बाकी यह एक वैरिकेटिड भी है यहां की लोकल वरैटी है कलांचू की जो फिलावरिंग सीजन है यह विंटर में होता है जब इसकी लंबी राते हैं और चोटे दिन हो जाते हैं उस दोरान यह देता है उससे पहले इसके सिक्स वीक के डॉर्मिट पिरेड होता है उसमें अगर आप पानी बंद कर दें इसका और जैसे ही इसके उपर बड आने लगें लगें तो इसको सणी प्लेस में भी ले आए और पानी भी स्टार्ट कर दें और इसको को फर्टिलाइजर देना तो लिकुड फर्टिलाइजर या यह काव डंग या एन्पी के वह भी आफ अगर वाटरिंग में ज्यादा ओवर वाटरिंग होगी तो बस यह आपके हाथ से चला जाएगा प्लांट इसकी आपने देखनी कैसे के इसको जरूरत है यह काव पानी देना है तो इसके लिए यह तरीका अपना पानी चेक करने के लिए फिंगर को ना इसके अंदर प्रेस अगर को मिलती है यह मॉइस्ट मिलती है तो फिर जरूरत नहीं है पानी की उसके बाद इसको एक कटिंग का तरीका है कटिंग आप आसानी से लगा सकते हैं वस सिर्फ देखना हुई है कि ज्यादा पानी नहीं देना कटिंग को आप टाइमली पाउदा इसी तरह आगे कर सकते हैं कटिंग से उसको रिफ्रेश करते रहें आगे सागे लगाते रहें और नया प्लांट बनाते रहें तो इसको एक और तरीका भी है आप पत्ते से भी उगा सकते हैं इसके तरीका एक है एक टर्म है शायद आपने सुन रखी होगी कैलस कैलस होता है जैसे उसकी एक एक सर्फिस जो है लेयर बन जाती है जहां से पत्ता कटा होता है उस पत्ते के ऊपर और वहां से फिर रूटिंग होती है और वह कैलस डिवल्प करने के लिए यह देखें जैसे पत्ता फ्रेश सर्फिस है शाहिद आपको नदर आ रहा होगा इसको कैसे जब एक दिन ये दो द हो जाती है तो वह एक्शली कैलस के लाती है अगर आप देखें तो यह जो पिंक कलर का है क्लांची उसकी कटिंग है और यह लीज भी देखें उसी वक्त से जब से कटिंग लगाई है यह भी ऐसी लगाए और ग्रीन के खड़ें ग्रीन तो इसका मतलब है कि बहुत चांसे अगरें से प्लांट भी ग्रो आए वह जाएगा तो कटिंग भी सकस्स है एक यह और अरेंज की लगाई हुई है दो कटिंग है यह भी चल पड़ी है और लीव भी लगाई हुए तो इसकी डिफिकल्टी नहीं है यह हो जाती है कटिंग वगारा आप ट्राइ करते रहें और आपको अब्राइब हो जाएगा हुए इसमें इसकी जो तो होती है सेटोलेंट की साइल क्यांकि यह सकुलेंट वराइटी होती इसकी एग इसको अगर जब फिलावरिंग पैने लगे तो फिर आप इसको फर्टलैजर पगार उसो कर दे सकते हैं नहीं तर जरूरत नहीं है ह इसमें डाल सकते हैं, शाहिद मैंने पहले भी का और इसमें लिकिड फरिटलाइजर भी दे सकते हैं और एंपी के भी सप्रेग कार सकते हैं लेकिन इसको एक ज्याद रखें जो सनी अरिया है न सनी प्लेजिस में अच्छी दूप आती है कम असकम चार-पांच गंट है वो से ले गए वो उसमें होना चाहिए इसमें सनी अरिया में तो यह बहुत अच्छा ग्रो करता है और फ्लावर देता है यह देखें कि इसकी जबरदस लुक है यह फ्लावर्स की इनको कभी कबार बेशक एंटी फंगल जो है लिक्विट में डिजाल करके पानी में वह भी आप दे दें तो बहुत अच्छा है ताहां कि इसको कोई रूट रॉट का मसला ना हो और इसको अगर क्लीन करना है तो आप में क्या करना है कि थोड़ा सा पानी लेकि और इतना ही दूद लेके तो मिक्स करके उससे अपने पते जो है ना हाथ रखके नीचे क्योंकि यह इसको बहुत जल्दी ब्रेकबल होते हैं इसके तो कपड़े से माइल से साफ कर लेना है इस पार तो पढ़ जाते हैं पानी चानी जब लगाते हैं और दूसरा उसके बाद आप अगर जब ड्राई हो जाए मिल्क से साफ करके तो फिर आप मायोनीज थोड़ी सी लेके कपड़े के साथ लगा के उससे शाइनिंग कर सकते हैं तो यह बहुत फ्रेश आपको दिखाई देंगे और एक और बहुत अहम चीज हुआ है कि पानी देते हुए साइड से दें कभी उसके आपने का खतर होता है होग कि आपको यह वीडियो पसंदा योगी लाइक करें और शेयर करें